कथा गाथा नंबर 56 उफ्र बग्डो धम्रपाद ये जो कथा है ये महाकस्यप थेर की है महाकस्यप थेर बहुत ज़्यादा विनय का पालन करते थे विनय में बहुत अच्छे वो धंदर माने चाहते थे विनय के तो जब वो विपस्ता साधना करके निवरते थे तो अपनी जो चारी का है पिंडपाद के लिए अपने भोजन के लिए जो भिक्ता मांगनी है उसके लिए जाते थे और जिसको भिक्ता मांगते थे उसको पढ़ाते भी थे धंब भी से खाते थे यह नियम है अगर खाएंगे तो फिरीका नहीं खाएंगे धम देंगे तब ही खाएंगे जब वो विपस्टा साधना में पारंगत हो रहे थे तो सीलों के गुण के कारण उनमें दिन पर दिन प्रगती होती जा रहे थी उनके वहवार से उनकी चाल से और उनके जो वातबन जो खुसबू आती थी वो बदलती जा रहे थी चुकि वहाँ और भी मानेताओं के लोग थे इसलिए महाकस्यप को कुछ लोग कभी पिंडपात और खाना नहीं देते थे जैसा कि निया मैं के गेट पर जाके खड़े हो जाते हैं दे देगा तो ठीक और नहीं देगा तो आगे बढ़ जाएंगे पांच घर तक मगर एक दिन उनों लोगों ने भी जब देखा कि जो महाकस्यप हैं वो बहुत ज़्यादा सीलवान हो गए हैं अब उनके अंदर से एक उर्जा निकलती है उनके चैरे पे बड़ी क्रांती और बड़ी शांती है और अब उनके अंदर कहीं कोई भेदबाब कुछ नहीं है तो उनके जो ऐसी लोग थे जो उस माने तके नहीं थे जिन्हों ने कभी उनको भोजन और पिंड़ पात नहीं कराया, वो भी उनको भोजन देरे लेगी, जब एक दिन उन लोगों ने उनको पिंड़ दान दिया, भोजन दान दिया, तो विक्ति कभी उनको दान नहीं देता था, पिंड़ दान भोजन नहीं देता था, उसने भी इ यह गाथा कही जो इस प्रिकार है अप्मत्तो अयंग गंधो यायंग तगरचंदनंग योचे सीलवतंग गंधो वाती देवेसू उत्तमो अप्मत्तो के यहाँ दो अर्था आते हैं अप्मत्त का मतलब एक तो आता है अल्प मात्रा और एक आता है एप्मत्तो यानि कि जो प्रमाद में ना रहे दोनों देगे से यूज होता है यह तो यहाँ इसका जो मतलब है वो है अल्प मात्रा में अल्प मत्तो, अयंग गंधो, अयंग माने यह व्यक्ति और गंधो माने गंध से, यानि अल्प मात्रा में यह गंध, यो यंग तगर चंदनंग, यो यंग का मतलब है या अयंग, या अयंग का मतलब है या यह तगर चंदनंग, तगर जो खुस्पुदार पौदा है, जिसका माने और सील वतंग गंधो का मतलब है जो सील के में ब्रत रहता है यानि सील वाला होता है गंधो जो उसकी सील की रहने वालों की गंध होती है वाती देवेसु उत्तमो वाती माने बहती है बहता है देवेसु माने देवों में देपताओं में उत्तमों माने उत्तम यानि इसका मतलब है जो ये है तगर चंदन की गंद है अल्प मात्रा है ये है और जो सीलवानों की गंद है बहती है वह देपताओं में उत्तम है यहां भगवान का जो आश्य है वो ये कहने का है कि जो तगर की और चंदन की जो गंद होती है वो तो बहुत थोड़ी सी मात्रा में होती है जो हवा के साथ बहती है जिसको मिली मिल गई नहीं मिली कोई बनी हुआ मगर जो सीलवान लोग होते है उनकी जो गंद होती है वो इतनी उत्तम होती है कि वो देवताओं में भी बहती है जो देव लोग होते हैं वहां तक भी उनकी खबर पहुंचती है चाहे हवा विप्रीत है या नहीं है वो चारो तरफ 24 गंटे बहती है देवताओं को मतलग है यहां जो पाँच सील के मानने वाले लोग हैं तो कि भगवान बुद्ध के समय में दो तरह के लोग होते थे मकर में दो तरह के एक मनुस्य और एक देवता मनुस्य वो होते थे जो पाँच सीलों का बाकी सीलों का पालन नहीं करते थे और देवता वो होते थे जो कम से कम पाँच सील का पालन करते थे या उससे जादा भी करते थे तो सज्जन पुरूस होते थे बड़े अच्छे होते थे उनके निर्मल मन तब भगवान मुद्ध ने ये कहा कि जो ये खुस्पू जो पैदा करने वाले हैं चंदन हैं या तगर हैं इनकी जो खुस्पू होती है वह बहुत कम होती है मातरा में होती है जब तक खुस्पू रहती है उसके बाद वो खतम हो जाती है हवा चलेगी तो बहेगी वन्ना वो वहीं खतम हो जाएगी अब मिली या नहीं मिली मगर जो लोग सील का पालन करते हैं जिनके सील के गुण होते हैं उनकी गंद इतनी दूर तक होती है, 24 गंटे पर्मानेंट होती है, वो चारो तरफ फैलती है, दिन दुनी रात 24 तरखी से चारो तरफ फैलती है, यहां तक फैलती है, कि जो सजन और देवता लोग होते हैं वो भी इसको कहते हैं कि ये उत्तम है उनके लिए भी ये उत्तम और सबसे बड़िया होती है इसलिए जो महाकस्यप ने जो सील का पालन किया और सीलों की विनाय पर जो चले वो उसकी गंद इतनी जादा थी कि वो लोग जो कभी उनको नहीं मानते थे या किसी भी हलत में उनको मानता नहीं देते थे उनको भी ये मानना पड़ा कि हाँ महाकस्यप के जो सील हैं वो इतने अच्छे हैं हमें उनको दान देना चाहिए हमें उनको बिक्ता देनी चाहिए और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उनी की बात को सल्भसा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेणं गच्छामूँ संगं सरेणं गच्छामूँ दूथियं पी बुद्धं सरेणं गच्छामूँ दूथियं पी बुद्धं सर्नं गच्छामी दूथियं पी दम्मं मर्सेणं गच्छामूँ दूथियं पी दम्मं सर्नं गच्छामी दूथियं पी संगं सर्नं गच्छामूँ बुखियं पी संदम सर्णं कच्छामी ततियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी बुखियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी ततियं पी धंदम सर्णं कच्छामी बुखियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी ततियं पी संदम सर्णं कच्छामी ततियं पी संदम सर्णं कच्छामी साथू साथू साथू